हेलो बच्चों नमस्कार। आज सभी का रिजल्ट दिखाने वाला हूं और ये बच्चों साढ़े दस बजे का डेटा है। एग्जैक्ट आठ बजे टेस्ट दिया था और दस बजे ख़त्म ही हुआ होगा, तो साढ़े दस बजे तक बच्चा ज़्यादा गड़बड़ करेगा नहीं, तो आप लोग देख पाएंगे कि किस लड़की ने, एक लड़की ने टॉप किया है, तीन सौ पच्चीस मार्क्स हैं पूजा यादवा तीन सौ पच्चीस। दूसरे नंबर पे भूपेंद्र हैं कोई तीन सौ पंद्रह, अमित श्रीवास्तवा तीन सौ सात, दो लड़के कंबाइंड रूप से तीन सौ सात पॉइंट पाँच पे मोहित विधुड़ी और अमित श्रीवास्तव। चंद्रेश पटेल हैं कोई तीन सौ मार्क्स हैं जिनके पूरे सिद्ध करके किसी की आईडी है, तो ये दो सौ सत्तानवे पॉइंट पाँच यानी एक क्वेश्चन तीन सौ वाले से कम है इनका। अरुण दो सौ पचानवे, शिवानी गुज्जर दो सौ पचानवे, पवन कुमार गुप्ता दो सौ पिचासी और देवेंद्र शर्मा दो सौ पिचासी। टॉप टेन के बच्चों ये मार्क्स हैं, तो मतलब ठीक ठाक मार्क्स आ रहे हैं। आप देख रहे हैं बच्चे काफ़ी जागरूक हैं यूपीएसआई के लिए, इन मार्क्स को देख करके अंदाजा लग जाएगा। हमारे पास दो बच्चे हमारे पास भी हैं जिनके दो सौ सतहत्तर पॉइंट पाँच हैं। ये बहुत कम बच्चे आए हैं ऑफलाइन में, ये दो बच्चे टॉपर हैं हमारे, ठीक है, कंबाइंड रूप से टॉपर हैं दोनों, ऑफलाइन के ही बच्चे बैठे हुए हैं, संध्या और सचिन तंवर, यानी इनका चौदहवां और पंद्रहवां नंबर है। ऑफलाइन ऑनलाइन वालों में चौदहवां पंद्रहवां नंबर है और ऑफलाइन में वो पहली दूसरी रैंक है यहाँ पर, ठीक है। तो देख सकते हैं दो सौ सतहत्तर पॉइंट पाँच और दो सौ सतहत्तर पॉइंट पाँच दोनों के हैं। तो कुल मिलाकर के हाँ ये सब के नाम आ रखे हैं, देख सकते हो आप किस बच्चे ने कैसा स्कोर किया है। काफ़ी अच्छे अच्छे स्कोर हैं, ये अच्छे स्कोर माने जाएंगे बच्चों, ठीक है। मैंने बताया तो जो लड़के इस बार ढाई सौ प्लस कर रहे हैं वो बहुत अच्छा स्कोर है, ढाई सौ प्लस, क्योंकि आप सबने देखा होगा कि टाइम की कमी पड़ रही है। ये स्कोर आप देख पा रहे हैं दो सौ बहत्तर, दो सौ बहत्तर पॉइंट पाँच, दो सौ बहत्तर पॉइंट पाँच, दो सौ सतहत्तर, अवरोही क्रम में लगा रखे हैं हम लोगों ने, ठीक है। फिर ये अगले बच्चों के नाम हैं, तो टॉप फोर्टी तक तो मैं देख पा रहा हूं कि ढाई सौ कितने बच्चों के आए हैं, कितने बच्चों ने टेस्ट दिया है अब तक। तो ढाई सौ जो है जो लगने की दौड़ में है, मैं इस रैंक तक मान रहा हूं, यानी तिहत्तर बच्चे ऐसे हैं जिन्होंने टेस्ट दिया है और लगने की अच्छी दौड़ में, अच्छी रेस में है, ठीक है। लड़के लोगों में, लड़के लड़कियां भी हैं, और लड़कियां जो दो सौ प्लस हैं वो अच्छी दौड़ में मैं कह सकता हूं, ठीक है। लड़के लोग ढाई सौ प्लस वाले ही अच्छी रेस में माने जाएंगे। अब वो कम जो हैं तो फिर अपने आप को देखो कि हम अभी कितने कम हैं, हमें अभी कितना और अपने आप को बढ़ाना है। तो कुल मिलाकर के कितने बच्चों ने टेस्ट दिया है भाई, ये लास्ट पेज ये है, और कुछ ने तो खैर अभी मजाक ही किया है टेस्ट ना दे करके।
टॉप टेन, पैंतालीस, चवालीस, तैतालीस, आ नहीं रहा यार। हाँ, इसका मतलब बच्चों ने ऐसे ट्राई भी किया है कुछ लोगों ने ना। हाँ, पचपन सौ पाँच एंट्रीज हैं जो हमारे पास है। पचपन सौ पाँच बच्चों में मैं ये मानता हूं कि कुछ ने तो पाँच सौ सात सौ बच्चों ने तो बस आके देखा कि टेस्ट चल रहा सही या नहीं चल रहा, ऐसा भी चेक किया है। तो लड़के लोगों की बात करूं तो ढाई सौ तक छिहत्तर बच्चे हैं पांच हजार में से। कंपटीशन देखो ना आप, ऐसा है कंपटीशन, ठीक है। तो ये छिहत्तर बच्चे ही अभी एक अच्छी लाइन में हैं, बाकी जो नहीं है अब आप देखो भीड़ है, बाकी तो भीड़ है। आपको भीड़ का हिस्सा बनना है, ये अपने आप को यहां से उठा के ऊपर कर लेके जाना है। तो अभी बहुत ज्यादा दिक्कत नहीं है, मैं ये नहीं कह सकता कि ये कमजोर है इससे बच्चा, ज्यादा फर्क नहीं है, पर बच्चों फेरबदल कर सकते हो तो अभी कर सकते हो, फिर ये फर्क अगर बढ़ता चला गया तो निश्चित रूप से आप बहुत पीछे रह जाओगे, ठीक है। तो बस मुझे यही कहना था। तो मार्क्स आप देख सकते हैं कितने सारे बच्चों के, लगभग लाइन लगी हुई है हर नंबर पर। तो बच्चों ये मैं आपको हर पंद्रह दिन में हम एक टेस्ट अवेलेबल कराएंगे यूपीएसआई का, हर पंद्रह दिन में, ठीक है। अगला टेस्ट कब होने वाला है आप लगा लीजिए, पंद्रह दिन बाद होगा सही। तो पंद्रह दिन बाद मीन्स आज तारीख हो गई है छः, तो छः नहीं संडे सात, हाँ पंद्रह छः इक्कीस, यानी इक्कीस या बाईस तारीख में अगला टेस्ट आपका होगा, या तो इक्कीस या बाईस, बाईस को मैराथन हुई तो इक्कीस को होगा टेस्ट, नहीं तो बाईस को होगा, ठीक है। तो अब आप देख लीजिए कि अगले टेस्ट में हमें ढाई सौ प्लस करना है, टारगेट फिलहाल ढाई सौ प्लस बना लो अगले टेस्ट का, ठीक है। और जो दो सौ सतहत्तर लेके आ रहे हैं यहां बैठे हुए, वो कोशिश करो कि हम तीन सौ पार पहुंचे, ठीक है, वो तीन सौ को टच करें। ती, तीन सौ प्लस का जादुई आंकड़ा माना जाएगा यूपीएसआई में कि आपने जादुई आंकड़े को टच किया है, क्योंकि अब ये लेवल हम जो रखने वाले हैं इसी तरह का लेवल रखेंगे। और आपको देखना, आपने देखा भी होगा कि लेवल एक बेहतरीन लेवल का टेस्ट था। और बच्चों निश्चित रूप से आपका टाइम कम पड़वा रहा होगा, अगर नहीं पड़वा रहा है तो भी बहुत अच्छी बात है। उम्मीद है कि आप आगे टाइम की समस्या को सॉर्ट आउट करेंगे। ये कैसे हो सकती है? ये ऐसे हो सकती है कि टाइमली प्रैक्टिस सेट करेंगे। हो सकता है होपफुली हमारे मैथ और रीजनिंग के प्रैक्टिस सेट तब तक आ जाएं अगले टेस्ट तक, तो उन पर टाइम लगा के जब आप करोगे सब्जेक्ट वाइज, मैथ का प्रैक्टिस सेट मेरा कितना टाइम ले रहा है, रीजनिंग का कितना ले रहा है, तो वो आपको टाइम घटाने के लिए ही होंगे कि आपका टाइम मैनेज नहीं होता तो वो प्रैक्टिस सेट फिर आपके लिए बेहतरीन काम करेंगे। और उसका मकसद ही ये है मेरा उन प्रैक्टिस सेट को बनाने का कि आप अपना टाइम मैनेज करना सीख सकें।
ठीक है, चलिए बच्चों, तो आज की क्लास हम यहीं एंड करते हैं, ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों, और फिर मंडे से आपकी क्लास होगी। लेकिन मंडे बच्चों मैथ्स की क्लास नहीं होगी, मैथ्स के अलावा रीजनिंग आपकी चलती है डेली, आपकी हिंदी की क्लास होगी और आपकी पॉलिटी की क्लास। ठीक है, तो आप रीजनिंग के टाइम पे आ जाइएगा, ऑफलाइन वालों भी और ऑनलाइन वाले भी। ठीक है, चलिए, और कल मैथ्स की मैराथन का प्रचार बाकी लोग आप लोग करेंगे ही, ऐसी उम्मीद है, ऑनलाइन वालों से भी कह रहा हूँ स्पेशली। तो कल की मैथ्स मैराथन है, जिन लोगों का मैथ्स थोड़ा बहुत वीक हो या अपना बेसिक मैथ अच्छा नहीं है तो आप लोग भी जुड़ सकते हैं और ऑनलाइन ही जुड़ सकते हैं, ऑफलाइन कोई ऑप्शन नहीं है मैथ्स मैराथन को लेने का। ठीक है बच्चों, ओके, बाय बाय। बाकी आप सब लोग अब जा सकते हैं। चलिए।